Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग हॉस्पिटल फार्मेसी का लेक्चर नंबर फाइव, जिसमें आज हम समझेंगे NABH accreditations। ठीक है, क्या हिंदी होती है इसकी एक्रेडिटेशन की? बात बाकी सब ठीक है। NABH एक फुल फॉर्म होता है, समझेंगे अभी। एक्रेडिटेशन इसका मतलब होता है मान्यता। किसकी मान्यता? NABH की मान्यता। हॉस्पिटल्स के लिए NABH की मान्यता बहुत जरूरी है। ये जस्ट लाइक जैसे आप कोई सामान खरीदते हैं, उसके बाद जब ISI mark देख लेते हैं तो आप कहते हो कि हाँ ये स्टैंडर्ड के हिसाब से बना होगा, हम इसको खरीद लेंगे। ठीक वैसे ही अगर किसी हॉस्पिटल को ये मान्यता मिल जाती है तो वो हॉस्पिटल एक ISI mark की तरह क्या हो गया, अप्रूव हो जाता है और बेस्ट होता है। क्या फायदे हैं इसके और क्यों जरूरी है ये, आओ समझते हैं। ठीक है, NABH accreditation start करें तो देखो आज का शुरुआत एक्रेडिटेशन मैंने बता ही दिया। ठीक है, क्या होता है एक्रेडिटेशन? इसका मतलब क्या है, आपको मान्यता मिलने वाली है। किसकी मान्यता मिलेगी? NABH की मिलेगी। अब क्या है NABH का full form? National Accreditation Board for Hospitals and Health Care Providers. Hospital के साथ साथ जितने भी हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स हैं, आपके पैथोलॉजी हो गई, आपका कोई एक्सरे वाला सिस्टम हो गया, आपके एमआरआई वाली कोई जगह हो गई, जितने भी हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स हैं उनको ये क्या करती है, अप्रूव करती है। अच्छा, ऐसा नहीं कि इनके अप्रूव के बिना वो चीज चलेगी नहीं, है ना। मार्केट में दोनों तरह के माल अवेलेबल है, देखा होगा, एक लोकल और एक ब्रांडेड। तो लोकल माल भी मार्केट में बिक रहा है और ब्रांडेड भी है, लेकिन जब ब्रांड का मतलब क्या हो जाता है, उसके ऊपर ISI mark लग जाता है, तो वो अच्छी क्वालिटी में काउंट किया जाता है। तो वैसे ही जो हॉस्पिटल और हेल्थ केयर प्रोवाइडर NABH की मान्यता ले चुके हैं या उनको पूरी प्रोसेस होती है, सब समझाऊंगा, तो वो एक अच्छी क्वालिटी के माने जाते हैं। ये माना जाता है कि वो सारे के सारे काम एक वेल डिफाइंड मैनर में अकॉर्डिंग टू प्रोटोकॉल जो कहा गया है उसके हिसाब से करते हैं। ठीक है, तो अब, अब की बार अगर किसी हॉस्पिटल में जाते हो तो पूछना, भैया क्या आपका हॉस्पिटल NABH से मान्यता प्राप्त है, पूछना। ठीक है, मजा आएगा। ओके, तो कह रहा है is a constituent board of Quality Council of India. ये बोर्ड है किसका? क्वालिटी काउंसिल। क्वालिटी के लिए बनाया गया है ताकि जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स हैं या हॉस्पिटल्स हैं वो क्वालिटी प्रोवाइड करें किसको? पेशेंट को। अल्टीमेट बेनिफिट किसका होने वाला है? पेशेंट का होने वाला है। सेटअप, ये सेटअप हुआ to establish and operate accreditation programme for health care organisation. ठीक है, NABH क्या है? Constituent board of Quality Council of India है, जो कि सेटअप हुआ है। Setup to establish and operate accreditation, ये सेटअप हुआ और स्टैब्लिश हुआ टू ऑपरेट मान्यता प्रोग्राम है ना, मान्यता देने के लिए फॉर हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशन के लिए। The board is structured to cater, है ना। बोर्ड को बनाया गया है टू कैटर, कैटर मतलब पूरा करना, too much desired needs of the consumer. ये कंज्यूमर, कंज्यूमर कौन हो गए? पेशेंट। पेशेंट अब जाता हॉस्पिटल तो उसकी कुछ इच-, वो होती है कि वहाँ पे साफ सफाई मिले, टॉयलेट की व्यवस्था पूरी हो, ठीक है, बेड वगैरह सही से हो, मतलब ऐसा नहीं कि कोई बस चल रहा है, इस तरह से नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो कंज्यूमर की जो नीड है, and to set benchmark for progress of health industry, और एक बेंचमार्क, एक कहते हैं ना कि हाँ इतना तो मिनिमम चाहिए, एक बेंचमार्क होना चाहिए, जिससे कि जो धीरे धीरे क्या होगा, ये चीज ग्रोथ की तरफ बढ़ेगी, है ना। डेवलप्ड कंट्री और डेवलपिंग कंट्री में जो डिफरेंस क्रिएट हो जाता है, ये डिफरेंस इक्वल करना है हमको धीरे धीरे। तो एक बेंचमार्क डिसाइड कर दिया जाता है, ठीक है। The board is supported by all stakeholders. Stakeholders मतलब क्या है? अ, एक तरह से कह लो कि जो जो उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जैसे कि इस प्रोग्राम में किसको फायदा होने वाला है, पेशेंट को, तो वो स्टेक होल्डर हो गया। कौन लेगा, हॉस्पिटल का ऑनर लेगा, वो स्टेक होल्डर हो गया। या जितने भी चीज लोग उससे जुड़े हुए हैं वो सब क्या कहलाते हैं, स्टेक होल्डर्स कहलाते हैं, ठीक है। इंक्लूडिंग इंडस्ट्री, कंज्यूमर, कौन कौन आ गया इसके अंदर, इंडस्ट्री जो हेल्थ केयर इंडस्ट्री अपनी, कंज्यूमर्स आ गए, गवर्नमेंट आ गया, and, and have full functional autonomy in its operational, ठीक है। ये सपोर्ट किया जाता है सभी स्टेक होल्डर्स के द्वारा, यानी कि और साथ साथ में इसके पास क्या है, and have full functional autonomy in its operation, अपने ऑपरेशन काम करने में इसको पूरी ऑटोनॉमी है, कोई हस्तक्षेप नहीं करेगा इसमें, ठीक है। ये अपना पूरा अलग चलता है सिस्टम, इसमें ये नहीं कि फोन करके हाँ भैया हमारा कर दो, ऐसा नहीं होता यहाँ पे। बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं, विजन क्या है इसका, टू बी एपेक्स, एपेक्स मतलब शिखर पर जाना, टॉप पर, apex national health care accreditation, ठीक है ना, जो हेल्थ केयर की मान्यता वाला जो पार्ट है उसमें हमको एपेक्स पे जाना है, पीक पर जाना है, and quality improvement, quality improve करनी है, ठीक है। Improvement body functioning at par with global benchmark, और हमें काम करना है किसके हिसाब से, पार विद किसके हिसाब से, ग्लोबल बेंचमार्क। आखिरकार डेवलप्ड कंट्री की, अ, हेल्थ, जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स हैं वो इतने अच्छे कैसे हैं? हम लोग मूवीज वगैरह हम देखते हैं या कहीं यूट्यूब वगैरह पे देखते हैं, यार वहाँ पे हॉस्पिटल देखो कितने बढ़िया, किस तरह से उनका ध्यान रखा जाता है। तो ये सब चीजें होती है बेटा, है ना। जैसे कि यहाँ पर कुछ लोग होते हैं, जैसे किसी को भी रख लेते हैं, वहाँ पर जो नर्सिंग स्टाफ होता है ना, तो नर्सिंग स्टाफ जो होता है जब उनकी ट्रेनिंग चलती है तो बाकायदा सिखाया जाता है कि किस तरीके से आप एक बूढ़े पेशेंट से या पेशेंट से किस तरह से पेश आना है आपको, है ना। ये नहीं कि कोई भी भर्ती हो गया वो खिसिया रहा है, हम ये सब चीजें नहीं होती हैं, बाकायदा ट्रेनिंग होती है, ठीक है ना, हर एक चीज की। तो इसीलिए एक बेंचमार्क डिसाइड करना है, ग्लोबल बेंचमार्क, जिस तरह हम देखते हैं विदेशों में या डेवलप कंट्री में, ठीक ऐसा ही हमारे यहाँ भी होना चाहिए। मिशन, इसका उद्देश्य क्या है, to operate accreditation and allied programs in collaboration with stakeholder focusing on patient safety.
ऑपरेट करना हमें मान्यता देनी है और उसके साथ जुड़े हुए जो भी प्रोग्राम है, कोलैबोरेशन विद स्टेक होल्डर्स, जो भी उसके साथ मिले हुए लोग हैं उनके साथ मिल करके फोकस करना है हमें अल्टीमेटली कहाँ, पेशेंट की सेफ्टी पर and quality of health care based, health care based upon national international standards through process of self and external evolution. Ultimately इसका मिशन क्या हो गया, अगर सिंपल भाषा में अगर करना है इसको, तो हमें किसको फोकस करना है, पेशेंट की सेफ्टी को करना है और हमको जो क्वालिटी है हेल्थ केयर की वो बेस्ड होनी चाहिए नेशनल इंटरनेशनल के हिसाब से, उसकी क्वालिटी मेंटेन करनी है थ्रू प्रोसेस ऑफ, कैसे करेंगे, सेल्फ एंड एक्सटर्नल एवोल्यूशन। खुद भी एवोल्यूट करते जाएँगे और बाहर से भी जब टीम आएगी एवोल्यूट करेगी, हॉस्पिटल का इंस्पेक्शन करेगी, हाँ ये बाकायदा चल रहा है कि नहीं चल रहा उसके हिसाब से, तब कहीं जाकर के क्या होगा, हम उस क्या ना बेंचमार्क को या उस चीज को टच कर पाएँगे, हाँ ये चीजें इतनी यहाँ पे मौजूद है, इस तरह से होती हैं, ठीक है। तो ये इसका उद्देश्य सीधे सीधा क्या है, पेशेंट सेफ्टी हो गया और, अ, स्टैंडर्ड, हमें क्या मेंटेन करना है, स्टैंडर्ड मेंटेन करना है। वैल्यूज की बात करें तो देखो क्या है, क्रेडिबिलिटी। क्रेडिबिलिटी मतलब होता है विश्वसनीयता। वैल्यूज क्या क्या हमको प्रोवाइड होते हैं, provide credible and value addition service. अब जब ये मिल जाता है NABH तो एक विश्वसनीयता आ जाती है, जैसे आईएसआई मार्क ब्रांड पे हमें विश्वसनीयता होती है, ठीक है, आईएसआई, आईएसआई मार्क पे हमें वारंटी गारंटी मिल जाती है। जब वारंटी गारंटी होती है तो हमें एक तसल्ली हो जाती है क्या कि ये प्रोडक्ट खराब भी होगा तो हमारा बदल जाएगा, ठीक है। तो एक विश्वसनीयता आती है कि अच्छा ये हॉस्पिटल NABH से मान्यता प्राप्त है, चलो बढ़िया होगा। रिस्पॉन्सिवनेस, अब उनको रिस्पॉन्सिव होना चाहिए, होना पड़ेगा। Willingness to listen and continuously improving service, वो लोग जो हॉस्पिटल वाले हैं वो बाध्य हैं इस चीज के लिए कि सुने और लगातार सर्विस को इंप्रूव करें, जो सर्विस वो पेशेंट को दे रहे हैं ना, पेशेंट की सर्विस समझते हो ना, पेशेंट की एंट्री से लेकर के एडमिट होने से लेके उसके डिस्चार्ज तक जितने भी काम होते हैं वो सब सर्विस के अंदर आते हैं। ट्रांसपेरेंसी, कोई भी चीज छुपी हुई नहीं होनी चाहिए। Openness in communication and freedom of information to its stakeholder, communicate करना है उसको, पेशेंट कुछ पूछ रहा है तो उसे बताना पड़ेगा, कोई चीज छुपानी नहीं है, हिडन नहीं रखने की, नहीं ये चीज छुपा ली बाद में बता देंगे, ऐसा नहीं है। कम्युनिकेशन होना चाहिए, freedom of information to its stakeholder, जो उसके स्टेक होल्डर है, जो लोग उससे जुड़े हुए हैं, अगर कोई चीज पूछी जाती है तो बाकायदा बताना पड़ेगा, कोई चीज छुपानी नहीं है। इनोवेशन, इनोवेशन मतलब होता है कोई चीज नई क्रिएट करना, कोई चीज नई बनाना। Incorporating change, creativity, continuous learning and new ideas to improve the service being provided. Innovation मतलब हमें हर, हर पल एक नई सोच के साथ, हर पल एक कुछ नया करने का सोचना है, एक अच्छा करने का सोचना है। कैसे होगा ये? जब NABH की मान्यता मिल जाती है तो इनकॉर्पोरेटिंग चेंज, अगर कोई चेंज लाना है जो अच्छे के लिए लेके आएँगे। क्रिएटिविटी, कोई चीज अच्छी कर सकती है क्रिएटिव करके। कंटिन्यूस लर्निंग, कोई चीज नई आ गई है मार्केट में तो उसे लर्न करेंगे। एंड न्यू आइडियाज, नए आइडियाज लेके आएँगे to improve the service being provided. जो जो सर्विस प्रोवाइड की जा रही है उसमें हम लोग क्रिएटिविटी कर सकते हैं, कंटिन्यूस लर्निंग, कुछ नया आ गया उसको सीख सकते हैं, और कुछ चेंज लाना तो वो चेंज ला करके हम लोग क्या करेंगे, इनोवेशन ला सकते हैं उसमें, है ना। कुछ अच्छे के लिए अगर चेंज कर रहे हैं तो गुड, कहीं ना कहीं वो कैसे होगा ये, जब यही सारी वैल्यूज जुड़ी हुई हैं किसके, NABH की मान्यता से। जो ये वैल्यूज कहां जुड़ जाती हैं, एक हॉस्पिटल के साथ या हेल्थ केयर प्रोवाइडर के साथ। बात समझ में आ रही है? तो आओ समझे जा रहा आप क्या कह रहा है, व्हाट NABH accreditation means, इसका मतलब क्या हो गया आखिरकार। वो बात तो कहीं ना कहीं समझ में आई गई है, फटाफट रीड करते हैं। कमिटमेंट, कमिटमेंट मतलब बिल्कुल एकदम कह दिया तो करना है, है ना। Commitment to create a culture of quality, एक कमिटेड कि बस जो कहा है वो मिलेगा तुमको, हॉस्पिटल में जाओगे तो साफ सफाई सारी चीजें मिलने वाली हैं। क्या, किस चीज का, कल्चर ऑफ क्वालिटी, क्वालिटी मिलेगी, पेशेंट की सेफ्टी होनी चाहिए, एफिशिएंसी एंड अकाउंटेबिलिटी मतलब जिम्मेदारी होनी चाहिए टुवर्ड्स पेशेंट केयर। ये अगर NABH accreditation का, अगर NABH का एक्रेडिटेशन मान्यता मिली हुई है तो इसका मतलब ये है कि क्वालिटी मिलेगी, पेशेंट की सेफ्टी मिलेगी, एफिशिएंसी एंड अकाउंटेबिलिटी होगी पेशेंट के लिए, मतलब क्षमता से अच्छी एफिशिएंसी मतलब पूरी, आ, क्षमता से पेशेंट को ठीक करने के लिए वो क्या करेगा, काम करेगा और जिम्मेदारी लेगा पेशेंट केयर के लिए। बात समझ में आ रही है? एस्टेब्लिशमेंट ऑफ प्रोटोकॉल्स, प्रोटोकॉल्स होते हैं जो नियम कायदे कानून होते हैं, policies as per national international standards for patient care. Establish करेगा, क्या एस्टेब्लिश करेगा, एक प्रोटोकॉल पॉलिसी बनाएगा जो नेशनल इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से मैच करती हुई होगी, किसके लिए, पेशेंट केयर के लिए। मेडिकेशन मैनेजमेंट, दवाइयों का मैनेजमेंट, ठीक, ठीक है ना, कि दवाइयां कैसे कैसे दी जानी है। कंसेंट प्रोसेस, कंसेंट मतलब सहमति। पेशेंट सेफ्टी, पेशेंट सेफ्टी तो अल्टीमेट है ही है। क्लिनिकल आउटकम, क्लिनिकल आउटकम मतलब जो ट्रीटमेंट चल रहा है उसके जो रिजल्ट आ रहे हैं। Medical records, infection control and staffing, ठीक है ना, ये सब चीजें क्या करी जाएंगी, स्टैब्लिश करी जाएंगी। Patients are treated with respect, patient को रेस्पेक्ट के साथ ट्रीट किया जाएगा, उसको पूरा उसमें उसकी डिग्निटी, मतलब ऐसा होता है ना, जैसे सपोज एक उदाहरण के तौर पर लेते हैं कि मान लो कोई पेशेंट है और उसका ब्लैडर में कुछ प्रॉब्लम आ गया है, तो क्या हो गया है, यूरिन उसको पास हो जाता है, पैंट में यूरिन कर दे रहा है, तो ये मजाक का एक बात बन जाती है, लोग मजाक बना देते हैं कि अरे यार पैंट में पेशाब कर दी। तो डिग्निटी, अगर कोई प्रॉब्लम ऐसी है तो आप उसकी सम्मान के साथ कोई खिलवाड़ नहीं करेंगे, डिग्निटी मेंटेन रहेगी। And courtesy at all time, courtesy मतलब दयालु। पेशेंट भाई हो सकता है थोड़ा सा दिमागी तौर पे क्या होते हैं, जैसे बूढ़े बड़े लोग होते हैं बड़बड़ा रहे हैं लगातार, सटियापन थोड़ा सा ना, जैसे हम सटियापन कहते हैं सटिया गया है, वो लगातार बड़बड़ाना बड़बड़ाना तो खिसियाहट चढ़ती है, तो वो काम नहीं करना है आपको, लगातार क्या रहना है, कर्टसी, दयालु रहना है, ठीक है भाई। वो प्रॉब्लम में है पेशेंट, अगला दिक्कत में तभी तो आया हॉस्पिटल में, और उसकी दिक्कत का अगर तुमने मजाक बना दिया, रिस्पेक्ट नहीं करी, ठीक है ना, उस खिसिया रहे हो, तो आपका वहां पे स्टाफ होने का कोई मतलब नहीं है। Patient are involve in care planning and decision making, patient भी इन्वॉल्व होंगे केयर प्लानिंग में और डिसीजन मेकिंग, मतलब आपके साथ वो बात करेगा बाकायदा जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर है कि ऐसा ऐसा आपका चलने वाला है, थेरेपी चलने वाली है, क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा, तो पेशेंट ही बताएगा मैं ये सब ऐसे ऐसा रहता है, मेरा रूटीन ये सब रहेगा, तो वो उसके साथ बातचीत करके अपनी प्लानिंग में क्या करेगा, हेल्प करेगा, जिससे कि बेस्ट ट्रीटमेंट हो सके। Patient are treated by qualified and trained staff. ये नहीं कि किसी को पकड़ के उठा लिया, क्वालिफाइड और ट्रेंड स्टाफ के द्वारा ही पेशेंट को ट्रीट किया जाएगा। Feedback from patients is sought and patient से फीडबैक सॉर्ट मतलब लिया जाएगा, ठीक है। फीडबैक मतलब अल्टीमेटली जब ठीक हो गया तो उसे फीडबैक लो फिर कि क्या रहा ओवरऑल आपका, कैसा रहा। And complaint if any are addressed. अगर कोई कंप्लेंट है ट्रीटमेंट के दौरान पेशेंट के साथ, अगर कोई बात करते हो या कुछ भी चीज कंप्लेंट आई है तो उसको लेना है और उसको एड्रेस करना है, मतलब देखना है कि क्या दिक्कत आई, क्यों कंप्लेंट की जा रही है। ट्रांसपेरेंसी की बात करें तो billing and availability of tariff list. Transparency होनी चाहिए कि किस चीज का कितना चार्ज आपको लगा है, कोई चीज ऐसा नहीं कि हाँ ये उसका था इतना लग गया, ऐसा नहीं, बाकायदा उसमें लिखा होना चाहिए हर एक चीज। Continuous monitoring of its service for improvement. जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर है वो लगातार अपनी सर्विस को मॉनिटर करेंगे कि वो बिलो स्टैंडर्ड तो नहीं जा रही है, और अगर इंप्रूव करना है तो इंप्रूव करेंगे। Commitment to prevent adverse event that may occur. अगर कोई दुर्घटना घटती है, एडवर्स इवेंट होते हैं, तो उसके लिए क्या रहेंगे, प्रिपेयर रहेंगे, प्रिवेंट करने की कोशिश करेंगे कि हाँ ऐसा कुछ होगा तो हम उसको टालने की कोशिश करेंगे, हो जाता है, ठीक है। तो NABH का मिलने का मतलब एक हॉस्पिटल के साथ ये सारी चीजें जुड़ जाती हैं, ये सारी चीजें अगर मेरे को पता है कि सामने वाला हॉस्पिटल NABH से एक्रेडिटेड है तो ये सब फैसिलिटी वो मेरे को देगा पक्के से। आगे आते हैं, What are benefit of accreditation? Question कई बार आता है, इंपॉर्टेंट है। क्या क्या बेनिफिट्स हैं? बेनिफिट्स फॉर पेशेंट। पेशेंट का तो अल्टीमेट मतलब बनाया ही पेशेंट के लिए गया है ultimately. Patient are the biggest beneficiary among all the stakeholder. जितने लोग उस पूरे सिस्टम से जुड़े हुए हैं, सबसे ज्यादा फायदा किसको है? पेशेंट को है। Accreditation result in high quality of care and patient safety. High quality of care and patient safety का सबसे ज्यादा ध्यान रखा जाता है। The patient are serviced by credential medical staff. Credentialed मतलब जो ट्रेंड है, ठीक है, बाकायदा डिग्री है, उनके पास ट्रेनिंग हो चुकी है बाकायदा पूरी, और वेल ट्रेंड स्टाफ है। Rights of patient are respected. जो पेशेंट के अधिकार हैं उनका रेस्पेक्ट किया जाएगा और उनको सुरक्षित रखा जाएगा, मतलब उनके अधिकार उनको पूरे पूरे दिए जाएंगे। Patient satisfaction is regularly evaluated. Patient का सेटिस्फैक्शन लगातार क्या किया जाएगा, जांच पड़ताल करती रह जाएगी, पेशेंट सेटिस्फाइड तो है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। बात समझ में आ रही है? ऑर्गेनाइजेशन को क्या बेनिफिट मिलेगा? पेशेंट को तो हो गया। Accreditation to a health care organisation stimulates continuous improvement. यहां पे क्या है, लगातार उसका इंप्रूवमेंट होता रहता है कि हाँ ये, ये सब चीजें होनी चाहिए। एक हेल्थ केयर प्रोवाइडर के तौर पे आपके पास ये सारी चीजें होनी चाहिए। उससे क्या है, पेशेंट भी आपकी तरफ अट्रैक्ट होगा।
वो पेशेंट चार जगह बोलेगा उस हॉस्पिटल से तो बेटर ये वाला है, यहाँ फैसिलिटीज ज्यादा अच्छी हैं और वेल ट्रेंड स्टाफ है यहाँ पर, ठीक है। It enable the organisation in demonstrating commitment to quality care. ये इनेबल करता है, मजबूर करता है ऑर्गेनाइजेशन को इन डिमॉन्स्ट्रेटिंग, डिमॉन्स्ट्रेटिंग मतलब एक तरह से कह सकते हैं कमिटमेंट, डिमॉन्स्ट्रेटिंग कमिटमेंट, वो एक तरह से उसे मजबूर करता है कमिट होने के लिए, है ना। कमिट के लिए मतलब समझते हो कमिटमेंट क्या होता है, आप मजबूर हो क्वालिटी देने के लिए, ठीक है ना, एंड पेशेंट सेफ्टी को देने के लिए, there bye जिसको द्वारा इंश्योर, जो सुनिश्चित करता है बेस्ट क्लिनिकल आउटकम। अब उससे होगा क्या, जो अब ट्रीटमेंट क्या क्लिनिकल ट्रीटमेंट हुआ उसका बेस्ट आउटकम मिल जाएगा आपको। इट रेजेस कम्युनिटी कॉन्फिडेंस। भाई अब कम्युनिटी कॉन्फिडेंस ऑब्वियसली बात है, मैं गया वहां पे सब कुछ बढ़िया था, मेरा, आ, सेफ्टी भी सब कुछ बढ़िया रहा और ट्रीटमेंट बढ़िया चला, ठीक है, तो मैं कहूँगा यार वहां जाना बेटर है, मैं सेफ था वहां पर, ठीक है। तो कॉन्फिडेंस इंक्रीज करता है in service provided by the health care organisation as a services provided by credential medical staff, ठीक है ना। तो अल्टीमेटली क्या है, यहां पर एक लाइन लिखोगे, ये क्या रेज करता है, community confidence in the service provided by the health care organisation as service provided by the credential medical staff, ठीक है ना। तो हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशन जो सर्विस दे रहा है किसके द्वारा दे रहा है, जो वहां का मेडिकल स्टाफ है, ठीक है ना। तो वही लाइन लिखी हुई है, कॉन्फिडेंस इंक्रीज होता है यहाँ पर। It also provide opportunity to health care unit to benchmark with the best. ये एक अपॉर्चुनिटी है कि आप जो ऑर्गेनाइजेशन है वो बेस्ट की तरफ बढ़ेगा, वो बेस्ट से अपने आप को कंपेयर करेगा, ठीक है। And accreditation status also provide marketing advantage in competitive health care. अब अगर आप NABH हो, 10 हॉस्पिटल हैं इस एरिया में, तो जो अगर आप NABH वाले हो, आप दिखाते हो कि आप NABH हो और पेशेंट जानता है, जैसे मैं जानता हूं कि ये NABH वाला है, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इस हॉस्पिटल में जाइए, ये NABH के द्वारा एक्रेडिटेड है। तो कहीं ना कहीं कॉम्पिटिशन वाले मार्केट में भी इसका एडवांटेज है। द हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशन है ना, HCO, the health care organisation standards having been certified by इसका। अब ये इसका क्या, अभी देखेंगे हम लोग, ये एक इंटरनेशनल एजेंसी है, ठीक है ना। यानी कि ऐसा नहीं है कि हम लोगों ने अपने खुद से बना लिए, एक इंटर, जो इंटरनेशनल है, क्योंकि भाई हम तो अब डेवलपिंग है ना, तो जो ऑलरेडी बेंचमार्क सेट है हम लोगों ने उससे टाई अप किया, अच्छा हमने सीखा उनसे कि ये सब चीजें चाहिए, ठीक है, तो ये इसका है, अभी इसके बारे में डिटेल करेंगे, ठीक है ना। उससे हमारा टाई अप रहता है, वो उससे हम जुड़े हुए हैं, वो डिसाइड, वो हम लोग मिल करके अच्छा ये सब चीजें होनी चाहिए, फिर वो जो NABH हमारा है हमारे इंडिया में, ठीक है ना, तो वो उसके हिसाब से क्या करता है, चीजों को सेट करता है और उसके हिसाब से चीजें काम करवाई जाती हैं। तो अल्टीमेटली कहां पे आ गए हम लोग, इंटरनेशनल लेवल पे जा रहे हैं हम लोग, उसके हिसाब से ये बना हुआ है NABH। Gives an international recognition. अब जो NABH से मान्यता प्राप्त है तो वो ये किससे सर्टिफाइड होते हैं, इसका से सर्टिफाइड है, इसका ने इनको अप्रूवल दिया हुआ है, ठीक है ना। तो ये अब कहीं ना कहीं क्वालिटी हमारी कहां चली गई, इंटरनेशनल लेवल पे चली गई, तो इंटरनेशनल रिकॉग्निशन मिल जाती है, which will also help to promote medical tourism, ठीक है ना। इससे मेडिकल टूरिज्म को भी प्रमोशन मिलता है, ठीक है। जब इसका से आप क्या होते हो, आ, इसका के द्वारा मान्यता प्राप्त आप हो चुके हो तो आप एक है ना निश्चिंत हो गए हो आप। तो मेडिकल टूरिज्म को भी इससे क्या मिल रहा है, बढ़ावा मिल रहा है। Finally accreditation provides an objective system of empanelment of insurance and other third parties. ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है, जो अभी आप चले जाओगे विदेश वगैरह में तो आपका एक हेल्थ इंश्योरेंस होता ही होता है, पक्के से होता है, ठीक है ना। तो जितना भी खर्चा रहता है इंश्योरेंस के थ्रू वो आपका कवरिंग होती रहती है। ये अभी थोड़ा सिस्टम क्या है अपना डेवलपिंग कंट्री में वीक है काफ़ी, मतलब जितना भी आप विदेश में चले जाओगे वहाँ पे एक हेल्थ इंश्योरेंस रहता है, बहुत ही कम पैसे में होता है, सबको करना ही करना है, ठीक है। आप जब जाते हैं कोई हैवी खर्चा होता है तो तुरंत उसके थ्रू क्या होता है, रिकवरी होती है वो, ठीक है। तो ये इंश्योरेंस की बातें थोड़ा सा कम समझ में आ सकता है क्योंकि यहाँ पे इंश्योरेंस की बातें तो सिंपल हम समझ सकते हैं कि एक हेल्थ इंश्योरेंस जैसे अपने इंडिया में होते हैं वहाँ पे और अच्छे हेल्थ इंश्योरेंस हैं, ठीक है ना, वहाँ का थोड़ा सिस्टम अलग चलता है। तो वो हेल्थ इंश्योरेंस के थ्रू क्या है, जुड़े रहते हैं। अगर आप ये है क्या कहते हैं एनएबीएच से मान्यता प्राप्त हो तो एक हेल्थ इंश्योरेंस सिस्टम चलता है जो पेशेंट रहेंगे और आ, क्या कहते हैं क्या कहते हैं जो हेल्थ इंश्योरेंस प्रोवाइड करवाते हैं ना जो कंपनीज वगैरह, उनके थ्रू ये जो सिस्टम होते हैं हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशन जुड़े रहते हैं, तो पेशेंट को भी फायदा रहता है इससे। आगे आते हैं, अब स्टाफ की बात कर लें, स्टाफ को क्या बेनिफिट मिल रहा है। The staff in an accredited hospital is satisfied a lot as it provide for continuous learning, good working environment and leadership. अब वहां पे जो स्टाफ है ना, वहां पे उसको फायदा क्या मिल रहा है, वो लगातार सीखने को मिल रहा है उसे, जो जो चीजें अपडेट होती रहती हैं वो सीखते रहते हैं। नॉर्मल हॉस्पिटल में जब NABH से मान्यता प्राप्त है ही नहीं तो अपने अपने ढर्रे पे चल रहे हैं, लेकिन जो NABH से मान्यता प्राप्त है कुछ ना कुछ नया आता रहता है, तो ये लोग सीखते रहते हैं, बेनिफिट है। गुड वर्किंग एनवायरनमेंट, एक अच्छा एनवायरनमेंट मिलता है जहाँ पे वाकई में लगता है कि हाँ हम यहाँ पे हॉस्पिटल में काम कर रहे हैं, ऐसे नहीं कि किसी में भी काम करने लगे जा करके। एंड लीडरशिप, और क्योंकि जो नर्स वहाँ पे जो स्टाफ होता है ना, उनके अंदर भी स्टाफ का भी कुछ वर्क रोल होता है, वो अपने एरिया में जिस क्षेत्र का है, मान लो फार्मासिस्ट है, नर्सिंग है, तो अपने क्षेत्र में लीडरशिप करता है वो, ठीक है ना, गाइड करेगा चार लोगों को कि हाँ तुम ऐसा करो, तो ये सब चीजें स्टाफ को मिलती हैं। Efficiencies and competencies of staff also gets improve. Staff की क्षमता और जो उनके स्किल्स हैं, है ना, वो भी क्या करते हैं, इंप्रूव होते रहते हैं in an accredited hospital. It improves overall professional development, पूरा पूरा प्रोफेशनल बना देंगे, पूरा पूरा प्रोफेशनली डेवलप होते हो आप, ठीक है, नॉलेज आपकी बढ़ती है। Competencies in a systematic way, competency मतलब जो आपको स्किल्स हैं, आपके गुण हैं उस क्षेत्र के लिए जो आपको चाहिए वो आपके बढ़ रहे हैं in a systematic way with defined ownership and accountability of all the staff staff including medical and paramedical staff, ठीक है ना। तो यहाँ पे बात कर रहा है कि पूरा पूरा जो मेडिकल और पैरामेडिकल स्टाफ है, मेडिकल पैरामेडिकल समझते हो ना, एक मेडिकल स्टाफ हो जाता है अपना डॉक्टर वगैरह, पैरामेडिकल हो गया, नर्सेस वगैरह हो गया, पैथोलॉजिस्ट वगैरह हो गया, ठीक है ना। तो उन सब के लिए यहाँ पे बात हो रही है, उन सब की नॉलेज, कॉम्पिटेंसी और डेवलपमेंट की यहाँ पर बात चल रही है, उन सबको बेनिफिट मिलता है, टाइम टू टाइम उनको कुछ ना कुछ सीखने को मिलता रहता है, कुछ ना कुछ अपडेट्स आते रहते हैं। Benefit to paying and regulatory bodies, ठीक है ना। Finally accreditation provides an objective system of empanelment by insurance and other third parties, ठीक है ना।
तो पेइंग एंड रेगुलेटरी बॉडी जो पे कर रहे हैं या रेगुलेटरी बॉडीज होती हैं जो रेगुलेशन करती हैं या पे करती है ना, जैसे कि इंश्योरेंस कंपनी वगैरह होती है, तो उनके लिए भी बेनिफिट है यहाँ पर। एक्रेडि क्या कह रहा है, finally accreditation provides an objective system of empanelment by insurance and third parties, ठीक है ना। तो इंश्योरेंस के माध्यम से अब एक ऑब्जेक्टिव सिस्टम उन्होंने क्रिएट कर रखा है, इंश्योरेंस और जो थर्ड पार्टीज हैं वो भी इसमें क्या होती है, अपने इन्वॉल्व होती है आकर के। Accreditation provides access to reliable and certified information on facilities, infrastructure and a level of care. तो कह रहा है accreditation provide access to reliable, access to reliable विश्वसनीयता, टू सर्टिफाइड, ये सर्टिफाइड है, मान्यता प्राप्त है, information on facilities, infrastructure and level of care, मतलब लेवल ऑफ केयर जो इंफ्रास्ट्रक्चर और फैसिलिटीज हैं ये सब क्या है, रिलायबल होती हैं, भरोसे लायक होती हैं और सर्टिफाइड होती हैं, यानी कि इनको मान्यता दी हुई है। तो ये इस तरीके से कुछ बेनिफिट्स है हमारे पास, ठीक है, चार तरीके से, benefit for patient, benefit for organisation, benefit for staff, benefits for paying and regulatory body, ठीक है। आगे आते हैं NABH इंटरनेशनल लिंकेज। जो मैं बता रहा था कि जो NABH है वो खुद सेल्फ मेड नहीं है, वो इंटरनेशनली क्या है, लिंक्ड है, यानी कि डेवलप्ड कंट्री, एक पूरा जो वेल मैनर जो पूरी ऑल ओवर वर्ल्ड में चल रहा है उससे लिंक्ड अप है, उसके हिसाब से सारी चीजें हैं। तो आओ समझते हैं थोड़ा सा इसको हम लोग। तो क्या कह रहा है, NABH is an institutional member of International Society for Quality, इसका है ना क्वालिटी, तो इस से बन गया इसका, ये इसका इन हेल्थ केयर, ठीक है ना। ये जो इंटरनेशनल सोसाइटी है for health in sorry NABH is an institutional member of International Society for Quality in Health Care. तो ये इंटरनेशनल सोसाइटी फॉर क्वालिटी, इसका शॉर्ट फॉर्म क्या है, इसका है, as well as member of its board, ठीक है ना, एंड एक्रेडिटेशन काउंसिल, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो किस तरीके से आप देख रहे हैं यहाँ पर कि ये इंटरनेशनल लिंकअप है, सारा जो स्टैंडर्ड है वो इंटरनेशनल से मैच करता है हमारा। NABH standard for hospital has been accredited by ISQua, ISQua के द्वारा मान्यता प्राप्त है ये सारे के सारे। अगर आप NABH से मान्यता प्राप्त हो जाते हो तो इसका मतलब आप ISQua से मान्यता प्राप्त हो गए हो। The accreditation of NABH standard for hospital authenticate that NABH standards are in consonance with the global benchmark set by ISQua. तो कह रहा है कि जो एक्रेडिटेशन मान्यता है जब NABH से मिल जाती है, ये ऑथेंटिकेट करता है, एक है ना, ऑथेंटिकेट कर दिया इसने, मतलब डिसाइड कर दिया, फिक्स कर दिया कि आप जो NABH से मान्यता प्राप्त हो वो ग्लोबल बेंचमार्क जो कि इसका ने सेट किया, आप उसके इक्वल हो गए हो आप, ठीक है। ठीक है, इस हिसाब से 10 hospitals accredited by NABH will have international recognition, उस हॉस्पिटल को इंटरनेशनल पहचान मिल जाती है।
ठीक है, तो ये इसका इंटरनेशनल लैंग्वेज, अ, लिंकेज आ गया। International society for quality in health care is an international body which grants approval to accreditation bodies. यानी कि अब जो NABH है ना वो इसका से जुड़ करके काम करेगी। अब इसका ने NABH को कहा है कि हाँ ठीक है, तुम हमारी तरफ से अपनी कंट्री में ये काम करो, ठीक है ना, in the area of health care as a mark of equivalence of accreditation programme of member country. ठीक है ना, जो मेंबर कंट्री है ये मेरा हमारा जैसे मैंने बताया था, तो NABH किससे जुड़ा हुआ है, इसका जुड़ा हुआ है। तो NABH यहां करता है और जो यहां हो जाते हैं वो डायरेक्ट इसका से जुड़, जुड़ जाते हैं। तो ये सारी कहानी चल रही है। NABH is also one of the founder member of newly emerging Asian Society for Quality in Healthcare, ASQA. ठीक है ना, जो NABH है वो इसका भी मेंबर है। Also one of the founder members of newly emerging Asian Society for Quality in Healthcare. जो एशिया, पूरा एशिया है ना, जो अपना महाद्वीप है, उसके लिए बात हो रही है यहाँ पे। This initiative is to strengthen the Asian representation at international level. ये क्यों बनाया गया, क्यों स्टैब्लिश किया गया? ताकि जो एशियन महाद्वीप है या एशिया में जो कंट्रीज हैं वो इंटरनेशनल लेवल पर अपने आप को पहचान दे पाएं and improve the quality structure in health care, और उनका हेल्थ केयर में क्वालिटी स्ट्रक्चर हो सके। तो कहीं ना कहीं बातें एक बात समझ में आ गई है, एक मोटा मोटा दिमाग में बात समझ में आ गई है, सबका बेनिफिट होना चाहिए, सबसे ज्यादा बेनिफिट पेशेंट का होना चाहिए, यही है NABH की मान्यता। और NABH किससे जुड़ा हुआ है? इसका जुड़ा हुआ है। तो अब यहाँ पे कुछ दो दो चार चार लाइनें अपने खुद से आप बना के भी लिख सकते हो। What are the program being offered by NABH? NABH किन किन को कौन कौन से प्रोग्राम ऑफर कर रहा है, या यूं कहा जाए वो किस किस को मान्यता देता है। हॉस्पिटल को देगा, स्मॉल हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशन या नर्सिंग होम जो होते हैं उनको भी देता है, ब्लड बैंक होते हैं उनको भी देता है, ओरल सब्स्टिट्यूशन थेरेपी OST उनको भी देता है, primary and secondary health centre उनको भी देता है, मेडिकल इमेजिंग सर्विस उनको भी देता है, डेंटल हॉस्पिटल और आयुष हॉस्पिटल, इन सबको लिए क्या है, NABH की मान्यता काम करती है। अपने मतलब का क्या है, हॉस्पिटल अपने मतलब का, तो आप फटाफट देख लें हॉस्पिटल एक्रेडिटेशन प्रोग्राम, ठीक है, क्योंकि हम लोग क्या है हॉस्पिटल फार्मासिस्ट के बारे में पढ़ रहे हैं, हॉस्पिटल फार्मेसी के बारे में पढ़ रहे हैं। तो हॉस्पिटल एक्रेडिटेशन क्या है? The hospital accreditation program was started in the year 2005। It is the flagship program for NABH। एक तरह से कह लो कि फर्स्ट प्रोग्राम था। This program was started with an intent to improve the health care. क्यों स्टार्ट किया गया था? उनकी इच्छा थी कि हेल्थ केयर फैसिलिटी इंप्रूव हो and patient safety at public and private hospital. जो हेल्थ केयर फैसिलिटी और क्वालिटी इंप्रूव हो और पेशेंट की सेफ्टी, चाहे वो पब्लिक हो चाहे प्राइवेट हॉस्पिटल हो, दोनों जगह क्या होनी चाहिए, सेफ होनी चाहिए। मतलब पेशेंट की safety in public and private hospital, दोनों जगह उनको देखना था कि पेशेंट सेफ तो है हॉस्पिटल्स में। It subsequently grown to a greater heights, फिर धीरे धीरे एक बड़ी ऊंचाई पर पहुंचा, with the standards being recognised internationally at par with other global health care accreditation standard and accredited by ISQA. फिर ये धीरे धीरे क्या हुआ और ऊंचाइयों पर पहुंचा और फिर इसने इसका से भी क्या किया, अपना टाई अप कर लिया है, ठीक है।
The accreditation standard for hospital focuses on patient safety. अब ये पढ़ चुके हैं कि जो एक्रेडिटेशन होती है वो किसे फोकस करती है, पेशेंट की सेफ्टी पर and quality of the delivery of service, कि जो सर्विस दी जा रही है उसमें क्वालिटी होनी चाहिए by the hospitals and changing health care environment. जो हॉस्पिटल के द्वारा क्वालिटी ऑफ सर्विस डिलीवरी की जा रही है वो एक क्या होनी चाहिए, वेल मार्क्ड होनी चाहिए, अप टू द बेंचमार्क होनी चाहिए, ठीक है, एक बदलते हुए in a changing health care environment. जब लगातार यहाँ पर हम देखते हैं कि लगातार एनवायरनमेंट क्या हो रहा है, चेंज हो रहे हैं, तो वहाँ पर हॉस्पिटल को अपनी सर्विस बेस्ट देनी है। बात समझ में आ रही है? तो घूम फिर के बातें कहीं ना कहीं वही है, बस यहाँ पे बातें तो पुरानी लिख सकते हो किससे किससे रिलेटेड है ये। मेन चीज क्या ध्यान रखना था कि ये था 2005 में स्टार्ट हुआ था। आगे आते हैं टेन चैप्टर्स, टेन चैप्टर मतलब किन किन चीजों पर फोकस कर रहा है एक तरह से ये, तो देख लो यहाँ पर access assessment and continuity of care. Access assessment मतलब उसको जांच पड़ताल करना, कंटिन्यूटी ऑफ केयर, जो केयर है पेशेंट की वो लगातार चलनी चाहिए। Care of patient COP, management of medication, medication का मैनेजमेंट। देखो मैं क्या कह रहा हूं, ये किन किन चीजों पर फोकस करता है, ठीक है। Patient right and education, patient के राइट पर फोकस करेगा। हॉस्पिटल इंफेक्शन कंट्रोल, हॉस्पिटल में कोई इंफेक्शन तो नहीं फैल रहा भाई, दस दसियों तरह का मरीज आ रहा है। Patient safety and quality improvement, ठीक है, पेशेंट की सेफ्टी और quality improvement. Responsibility of management, हर एक चीज के लिए मैनेजमेंट जिम्मेदार होगा, कोई भी चीज अगर घटती है तो। फैसिलिटीज मैनेजमेंट एंड सेफ्टी, ठीक है, क्या क्या फैसिलिटी दी जा रही हैं। Human resource management, human resource का मतलब आपका स्टाफ वहां पे है ना, पूरा परिपूर्ण स्टाफ है या नहीं है, कंप्लीट स्टाफ है ना, हर एक चीज डॉक्टर से लेकर के एक सबसे नीचे साफ सफाई करने वाले कर्मचारी तक पूरा स्टाफ होना चाहिए। इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम, जो इंफॉर्मेशन आ रही है लेटेस्ट इंप्रूव करने के लिए, कोई भी चीज को लेकर इंफॉर्मेशन आ रही है वो पर्याप्त है, ऐसा तो नहीं आप आ, वो पुराने से इंफॉर्मेशन उस पे सिस्टम पे चल रहे हो, कुछ नया सिस्टम अपडेट ही नहीं कर रहे हो, नई बात लेके नहीं आ रहे हो, तो इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम भी यहाँ पर आपका होना चाहिए। तो टेन चैप्टर हैं जिन पे कि क्या करता है ये फोकस करता है, ये सारी चीजें होंगी तो आप क्या होगा, फिट हो जाओगे और NABH से मान्यता मिलना आपको आसान हो जाएगी। अब बेनिफिट ऑफ एक्रेडिटेशन, अब बेनिफिट में वही सारी चीजें आ गई जो हमने पीछे पढ़े हैं। तो patient are the biggest beneficiary, improve patient satisfaction, ठीक है, accreditation status provide good marketing advantage पढ़ चुके हैं, हॉस्पिटल अच्छे हो जाते हैं। Health care standard has been accredited by इसका, इसका के द्वारा मान्यता प्राप्त है। Accreditation provides an objective system of empanelment by insurance and third party, है ना, इंश्योरेंस वाला सिस्टम भी यहाँ पर लागू हो जाता है। तो ये चार पांच सिस्टम जो हमने पीछे पढ़े थे बेनिफिट, वही सारे बेनिफिट यहाँ पर आ जाएंगे, सेम सेम है। Who can apply, कौन अप्लाई कर सकता है? Health care organisation that fulfil the following requirement, जो ये रिक्वायरमेंट फुलफिल करती है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। Currently in operation as a health care provider, जो चल रहा हो हेल्थ केयर प्रोवाइडर की तरह, should be above 50 sanction bed, उसको 50 बेड की मान्यता हो, ठीक है। Below 50 sanction bed will come under H C H O, small health care organisation standard. अगर 50 से कम है तो आप H C, S H C O के तहत मान्यता प्राप्त लोगे।
The organization that commits to comply with NABH standards and applicable legal, statutory, regulatory requirement, ठीक है ना। The organization that commits to comply with, जो ऑर्गेनाइजेशन क्या है, कमिट है, बाध्य है NABH के स्टैंडर्ड के साथ चलने के लिए। These standards are to be used by whole organization and not for a specific service within the organization. ये जो स्टैंडर्ड्स हैं, ये, ये नहीं कि आप किसी एक पार्ट पे, अगर आपके हॉस्पिटल में चार तरह की सर्विस दी जा रही है, दस तरह की सर्विस दी जा रही है, तो ये स्टैंडर्ड्स हर एक सर्विस पे लगेंगे। यानी कि एक सर्विस पे तो आपने लगा दिया NABH, बाकी आप बेकार घटिया से दे रहे हो, ऐसा नहीं होगा। Organization may have different services and it is equally applicable to all service and both public and private hospital, ठीक है ना। साथ साथ में जो पब्लिक और प्राइवेट है दोनों के ऊपर ये लगता है। तो who can apply, ये लोग अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पर, और क-, कैसे कैसे मान्यता किस किन चीजों पर लगेगी उनके बारे में डिस्कशन था यहाँ पर। How to apply, कैसे अप्लाई करें। All aspiring health care organization जो जो लेना चाहते हैं, desirous to achieve accreditation can apply online by registering on the NABH website. NABH की वेबसाइट पर जाकर के आप रजिस्टर कर सकते हैं। Kindly refer the general information brochure in the hospital accreditation page on NABH website. वहां पर जाकर के आपको क्या होगा, चीजें मिल जाएंगी, आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। Does NABH support the organization in accreditation journey? Journey क्या एक्रेडिटेशन जर्नी में, ठीक है, NABH सपोर्ट करता है ऑर्गेनाइजेशन को? भाई मैंने अप्लाई तो कर दिया, लेकिन बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो कि क्या है, ओके, तो देखो क्या बोल रहा है, NABH secretariat organisation training session. जब आप अप्लाई कर देंगे तो जो NABH का सेक्रेटरी होगा वो ऑर्गेनाइज कराएगा ट्रेनिंग सेशन, है ना, ट्रेनिंग करवाने के लिए एक, अ, क्या कहते हैं, सेशन ऑर्गेनाइज कराएगा, ठीक है, on understanding of NABH standard, कि NABH के स्टैंडर्ड्स क्या क्या हैं, ठीक है, and implementing them in the organization, और ताकि वो ऑर्गेनाइजेशन में इंप्लीमेंट हो सके। In form of programme on implementation, ठीक है ना, किसके रूप में होगी ये जो ट्रेनिंग होगी, programme on implementation. For health care organization desirous of taking their organization for accreditation, जो लोग हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशन वाले लेना चाहते हैं उसको उनको पीओआई के थ्रू गुजरना पड़ेगा, मतलब उनकी ट्रेनिंग चलेगी तरह से, एक तरह से। These sessions are taken by faculty from NABH, जो NABH की फैकल्टी होती है वो ट्रेन करते हैं, who are senior assessor, जो सीनियर एसेसर होते हैं, जो जाकर फाइनली चेक करते हैं क्या आपका हॉस्पिटल हमारी मान्यताओं से, जो हमारे बेंचमार्क है, जो हमारे प्रोटोकॉल है, उसके थ्रू है कि नहीं है, वही लोग ट्रेन करते हैं। The detail of these trainings, dates, venues and fee information are available on the NABH website. क्या फीस होगी, कौन सी जगह पे होगा, कितना क्या लगेगा, सब कुछ NABH की वेबसाइट पे वो लोग डाल के रखते हैं। NABH has taken a new initiative to conduct free master classes on various topics under the heading NABH Quality Connect e-learning with NABH. ठीक है, उन्होंने एक क्लास भी चला रखी है NABH Quality Connect Learning with NABH। इसके थ्रू आप सारी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं कि क्या-क्या स्टैंडर्ड्स चाहिए होते हैं।
The master classes are conducted every month, हर एक महीने मास्टर क्लास चलती है इनकी। The topic include की परफॉर्मेंस इंडिकेटर, क्या क्या टॉपिक होते हैं कि की परफॉर्मेंस इंडिकेटर, परफॉर्मेंस इंडिकेटर क्या क्या है, क्या क्या चीजें होंगी तो परफॉर्मेंस में काउंट की जाएंगी। हॉस्पिटल इन्फेक्शन कंट्रोल, हॉस्पिटल का इन्फेक्शन कंट्रोल कैसे होगा, मैनेजमेंट ऑफ मेडिकेशन, मेडिकेशन का मैनेजमेंट कैसे होगा, डॉक्यूमेंट कंट्रोल, डॉक्यूमेंट कैसे कंट्रोल किए जाते हैं, क्लिनिकल ऑडिट, क्लिनिकल का ऑडिट, ऑडिट है ना कि क्या क्या चीजें हुई, क्या क्या चीजें नहीं हुई, अच्छी खराब सब चीजें। कंटिन्यूअल क्वालिटी इंप्रूवमेंट, लगातार क्वालिटी में इंप्रूव कैसे किया जाए और इसको हम कैसे चेक कर सकते हैं। हॉस्पिटल इन्फेक्शन प्रिवेंशन एटसेट्रा, है ना, ये सब चीजें उसके अंदर आती है। Apart from this guidance material is available at resource page of NABH web. Material भी सारा कंटेंट वहां मौजूद है, आप उसको देख करके ले सकते हैं जो जो इसको करना चाहते हैं। तो एज अ फार्मासिस्ट अब आपको NABH के बारे में पता है, पता है कि नहीं पता है NABH के बारे में? अरे भाई बताओ, अब NABH के बारे में तुम लोगों को पता चल गया। तो अब अगर कोई तुमसे पूछ लेता है कि भैया NABH से क्या लिंकअप होता है हॉस्पिटल का, तो तुम लोग उसको इजीली बता पाओगे, ठीक है ना। तो NABH कुछ नहीं है, एक तरह से बात समझ में आ गई, एक तरह से हॉस्पिटल्स के लिए एक ISI mark है कौन, NABH की मान्यता। किसको बेनिफिट मिल रहा है, ये सारी बातें क्लियर हो गई हैं, ठीक है। अब लास्ट में एक बार फिर से रिमाइंड करा दूं मैं, ऐप Mind Nurture आ चुका है, ठीक है, जिसके अंदर आपको प्रैक्टिस करनी हो तो उसको आपको क्या करना पड़ेगा, सब्सक्राइब करना पड़ेगा, जिसके अंदर 1 marks, 2 marks, 3 marks, 5 marks, MCQ test, fill in the blanks और साथ साथ में एग्जिट एग्जाम की प्रिपरेशन जो आपको ऐप के अंदर मिलती है, ठीक है ना। आ, 2022 के लिए डेट आ गई है, सबको क्लियर है। नवंबर में पीसीआई ने डेट क्लियर कर दी है कि नवंबर में क्या है तुम लोगों का पहला एग्जिट एग्जाम होगा, ठीक है ना। यानी कि दो जो बच्चे 2022 में, जो बच्चे 2022 में पास आउट हुए हैं उनका एग्जाम 2022 नवंबर में क्या होने वाला है, एग्जिट एग्जाम होने वाला है, ठीक है। टोटल 8 सब्जेक्ट हैं, ठीक है, टोटल कितने हैं, 8 सब्जेक्ट हैं, सब बातें मैंने बता रखी हैं। उसके अलावा आ, कि सिलेबस से लेकर के, चाहे वो एग्जिट एग्जाम का हो चाहे डी फार्म का हो, ऐप में जाएंगे आप, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ठीक है। ऐप में जाने के बाद उसमें फ्री कंटेंट है ना, जो फ्री का फ्री कंटेंट वाला है उसके अंदर एक फोल्डर मिलेगा, उसके अंदर क्या मिलेंगे, फोल्डर मिलेंगे। इन फोल्डर में चेक करना, सिलेबस हो चाहे एग्जिट एग्जाम का सिलेबस हो, चाहे वो डी फार्म का हो या प्रीवियस ईयर पेपर हो, वो सब तुम्हें इस फ्री कंटेंट वाले पार्ट के अंदर मिल जाता है। क्लियर है? ठीक है। तो क्या करना है, सिर्फ पढ़ाई करें और रिवाइज करते रहें। क्यों? क्योंकि डी फार्म के बाद एक और एग्जाम है, एग्जिट एग्जाम, ठीक है। तो तैयारी करते रहें बिना हिचकिचाए और बिना कुछ सोचे, ठीक है, और रिवाइज करते रहें। All the best.